नमस्कार आप देखरें इंडिया टीवी आपके साथ मैं हूँ मिनाक्षी जोशी रिशी वालमिकी ने रामायन में लिखा है रामो विग्रहवान धर्मह यानि राम धर्म के मूर्थ स्वरूप है आप ये पूछ सकते हैं कि फिर धर्म क्या है लक्षमन सुरी अपनी रचना में ये कहते हैं जिनके हाथ में दान, पैरों से तीर्थ यात्रा, भुजाओ में विजय श्री, वचन में सत्यता, प्रसाद में लक्षमी, संघर्ष में शत्रू के मृत्यू ये है राम के गुण। आज हम करेंगे चर्चा, हमारे साथ बेहत खास महमान इंडिया टीवी के स्टूडियो में मौझूद है सुधानशु तरिवेदी जी, सुधानशु जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका, आज सुधानशु जी मैं जो आपसे चर्चा करने जा रही हूँ, वो केवल बीज पांशु ची, शुरुबात यहीं से कि राम आपके लिए क्या है, कौन है राम? जाके आपने अभी जो अपनी बात प्रारम की रामो धर्मह विग्रह, धर्म के विग्रह हैं, तो शायद आस बहुत से लोगों को और खासकर यंगर जनरेशन को तो बहुत सी चीजें विस्मृत हो गई हैं, उसमें उनका भी दोश नहीं है, तीन पीडियों से हमारी पढ़ किसी चीज़ को होल्ड करना, तो वो तत्व जिसने की सामपूर्ण सृष्टी को होल्ड किया हुआ है, वो धर्म होता है, जैसे हमारे जर्म ये नहीं है जिसको आप हिंदु मुस्लिम सिक्किसाई कहते हैं, हमारे जर्म ये है, सूरी का अपना धर्म है, कि वो निकलता पृत्वी का अपना धर्म है कि वो चलती रहेगी रितुओं का अपना धर्म है उसी प्रकार राम क्या है राम शब्द का संस्कृत में जो उत्पति है वो रम धातु से है जो रम हिंदी संस्कृत और अधिकांश भारती भाषाओं में या प्रयोग होता है रमने कार्थ होता ह settle होना आप ने शब्द सुना हो ग रता हूं हो ना रमता जोगी भेता पानी बहुत मन रब रहा है इसमें लोग बहुत रमनी के स्थान यानि वो चीछ जिसमें आप settle हो जाएं तो रम शब्द का जो व्याकरण के अनुसार अर्थ है वो है रमते इतिराम यानि वह तत्व जिसमें कि सारा संसार सारी स्टी सारा ब्रहम्हांड सारा क्रिएशन सेटिल्ड है डिट इस राम तो धर्म ही धारण करता है और राम भी उसी के पढ़नी है माली एंचिनिंग पढ़ई तो फोर्स क्या है मास क्या है asked preparation क्या है वेलाष टि क्या इसकी definition पता होंगी तब द्रू요ton's law पढ़ता होगा है कि adjusting track subject हमें क्या है थिक तो उसी प्रकार धर्ब और राम दोनों की शाब्धिक व्याक्षा समझ लीजे तो उनकी परमार्थिक व्याक्षा क्या है इसका आभास आपको सोटा लग जाएगा धर्मो रक्षती रक्षिता अब आपको बता रहें अगर आपकाः धर्म यह है कि सड़क पर लेफ्ट साइड चलना है सब अगर लेफ्ट साइड चलेंगे ट्रैफिक में कोई प्रावर्म नहीं आएगी आप इधा उधर करना चुरू काएंगे दो चार पांच परसेंट लोगों तक तो ट्रैफिक चलेगा अगर हर वेक्ति अपना धर्म छोड़ देगा सारा ट्रैफिक महीं रुख तो समय समय पे अनेक रूप लेकर भगवान अनेक लोगों को तै करते हैं कि जब धर्म की हानी हो पीड़ा हो अब जैसे अब थोड़ा राजनेतिक दृष्ट से अगर कह दूं तो हमारी सरकार आने से पहले महेंगाई भी प्रचंड थी भारत की अंतर राष्टी स्थिती भ नियति के रूप में चुना तो हो सकता मोदी जी कोई चुना हो कि भाया आप आईए और उसके बाद ये जितने भी लोग हैं जिनोंने देश को कष्ट दे रखता है उस कष्ट के निवारण का माध्यम बनाए हम तो यह कहते हैं माध्यम बनता है हर वेक्ति तो हो सकता है कि भगवान ने मोदी जी को इस कि का माध्यम बनाए या यह विपक्ष ने यह कहा है और राम को माध्यम बना लिया है चुनाव का आपने राम को कैंडिडेट बना कर चुनाव में उतार दिया है देखिए जो लोग इस प्रकार की बात कहते हैं वो भूली जाते हैं चुनाव कब शुरू हुए 1952 में हुआ ना पहला चुनाव और शीराम नला कब प्रकट हुए 22-23 दिसंबर 1949 चुनाव का तो विशय नहीं था और जब वो हुए तो उनकी सबसे पहले पूजा अर्चना किस नहीं की थी योगी आदित नाज जी के गुरू महंत अवैद दिनाज जी के गुरू महंत दिख्विजे नाज जी ने अब यहाम आई तो पार्टी क्या मन में बनी हम तो राम नला के साथ तपसे खड़ें यह विशय तो 500 साल का है चुनाव का नहीं बर अफसोस की बात यह है हमने कभी भगवान राम को चुनाव का मुद्दा नहीं है और mañana जिस इस्तिती में पहुंचे इस कारण से उनके मन में वो फीलिंग आती है पदर जे करेंगे हम बाबरी को याद करेंगे अब यह बात हम पहले भी कह चुका है यह पूर्ना चह़कता हूँ बाबरी को याद करेंगे तो बाबरी परंपरा में चार भाई थे ना शुजा, मुराद, दारा और औरंग्जेब एक ने चार का कतल कर दिया था तीन का और सगे बड़े भाई दारा शिको का सर काटके थाली में सजाके जेल में साज अहां को डालके उसके पास भेजा था और हमारे राम की परंपरा में चार भाई हैं राम लक्षमन भरस चत्रुखन एक पिता के वचन पे बन जाने को तैयार दूसरा उनके साथ जाने के तैयार, तीसरा खड़ाओं में रखके शासन करने को तैयार तो उनसे पूछ लो भाईया, जेल में जाना चाहते हो बुढ़ापे में और अपने दूसरे बेटे कटे हुआ सर देखना चाहते हो या अपने बेटे को इतना अग्याकारी चाहते हो कि अगर वो कहे दो कि सारी संपत्ती छोड़ दो तो छोड़े हमारा आतों सब लड़ने के लिए तैयार रहते हैं संपत्ती के लिए भाई बहन, भाई भाई सब आपस में लड़ने को तैयार है तो इसलिए जो बाबरी की परमपरा में लेना चाहते हैं तो मैं सिर्फ यह कहना चाहता हूँ देखिए यह देश रगुवर का देश है, यानि राम की परमपरा यह यदुवर का देश है, कृष्ण की परमपरा का तो रगुवर की परमपरा से जोड़िए, यदुवर की परमपरा से जोड़िए, बाबर की परमपरा से मत जोड़िए तुलसी दास जी अपने का दोहे में कहते हैं तुलसी ममता राम सो, समता सबसंसार, राग ना रोश ना दोश दुख, दास भे भवपार अब यहाँ तो तुलसी दास जी कह रहे हैं कि राम का असली भक्त वो है जिसके लिए सभी एक समान है और सभी के लिए एक समान ममता है लेकिन बीजेपी पर और प्रधान मंत्री पर सबसे बड़ा आरोप ही ये लगता है सभी हिए वो रिया और मुस्लिम को अलग अलग चश्मे से देखते हैं संधा ना सब हुआ ने वो लन झाल ये थे खूंढ सने यह प्रधान मूब के लिए यह इस vyरी ऐ म्म आनधे थे पर आप यह एप और आप पढ़ते हैं यह सम्हिंदू है क्या मज़े की बात ये राम को मानते भी हैं दुनिया में कोई दूसरा धर्म और मजह बताईएगा जिसमें उस धर्म को न μानने वाले हैं उसके भगवान को बाते ओं और उससे मज़े की 10 थाइलन्ड तो हिंदू देश नहीं है कहा की लेड़ी कहती है कि हमारी वंशावली भगवान राम से है वो कोरिया तो हिंदू देश नहीं है और सबसे आदाप पृतिशत के हिसाफ से राम निलाएं जिस देश में होती हों इंडोनेशिया दुनिया के सबसे बड़ा मुसलिम देश है तो भई राम तो सबके हैं मगर जानते हैं राम तो सबके हैं मगर जिनके दिमाग में मैकाले माक्स वोट बैंग करप्शन जातिवाद ये सब चड़ा हुआ है उनके राम नहीं है क्योंकि राम कैसे प्राप्त होते हैं आपने तुलसीदास जी के चौपाई सुनाई तो आज मैं भी कहना चाता हूँ भगवान कैसे प्राप्त होते हैं तुलिसी द cowboy जी ने बताया है अज़ भी पुत्र कुटिलाई यानि कुटिलता को तज कर भज लो अजहु तात तज भज कुटिलाई राम भजे गतिके नहीं पाई यानि अगर आप कुटिलता छोड़कर राम को भजेंगे तो सब प्राप्त होंगे और हमारा तो एक मात्र धर्म है मैं इमानदारी से कहता हूं जो कहता बिलकुल हम नियम और साइंटिफिक डंग से चलते हैं भगवान राम वन में गए तो उन्होंने दिखाया कि यदि पूर जन्म के कोई कर्म थे भगवान भी उससे बचे नहीं है आप समने सुनाओगा ना श्रमन कुमार की कथा सुनी थी राजा दश्रत से गलती से श्रमन कुमार का वद हो ग श्राब दिया एक गरीब निसहाए व्यक्ति का श्राब भी सर्वोच्च सत्ता पर बैठे हुए व्यक्ति के उपर लगता है यह है लॉफ नेचर और उनको आखिर में प्राण वैसे ही छोड़ने पड़े अपने बेटे के वियोग में जैसे स्रमन कुमार के मातर यह हमारे भगवान दर्शाते हैं हमारे भगवान रूल को फॉलो करके बनते हैं भगवान रूल को तोड़ के नहीं बनते हमारे भगवान राम जब अयोध्या से जाकर वो समुद्र पार करना था लंका जाना था तो कि समुद्र ने रास्ता छोड़ दिया था नहीं छोड़ा था बल दूसरे कुछ धर्मगरंथ है जहां छोड़ दिया था रास्ता, वगर मजे की बात ये, उनसे कोई नहीं पूछता, साइंटिफिक टेंपरामेंट का प्रमान दो, हम से पूछा जाता है कि साइंटिफिक टेंपरामेंट का प्रमान दो, इसलिए यह बात समझने की आवशकता ह इसलिए तुलसी जी कहते हैं काम क्रोध मद लोब मोहकू, बहाचित सो दीजे, राम नाम रस पीजे तो आज राम के नाम की बात हो रही है और कई युवा भी हमारे बीशें बैठे हुए हैं और ये पॉलिटिकल कॉमेंट्स भी सुनते रहते हैं सुधानशो जी आपने जाती मत भेद इसकी बात की, तेजस्वी यादव तो इससे और आगे बढ़कर ये कहते हैं कि चोट लगेगी तो अस्पिताल जाना होगा, भूक लगेगी तो मंदिर जाने से नहीं होगा उनसे पूछे कि लालू प्रसाद यादव जी 1997 में जेल गए थे सुनिये तो, जेल से बाहर निकल के पहले कहा गए थे, अस्पिताल में चेक अप कराने या मंदिर में, हनुमान जी के मंदिर गए थे पहले, मुझे बच्पन अच्छी तरह याद है जबकि वो लालू प्रसाद यादव थे, 24 अक्टूबर 1990 को जब अड़वानी जी को समस्तिपूर में गरिफ्तार करवाया, दूरदर्शन की आर्काईज में कोई जाके देख ले, उनका बाकाइदा बाइट है, वो कहे ओ, राम नला काउ के भीतर गड़ा हुआ है का, इस बेकार का बात है, यह जाद विरादरी का देश है, यह बोलने वाले लालू प्रसाद यादव जी, जेल से निकल कर सबसे पहले, मंदिर में गए थे, तेजस्वी जी, अपने पिता जी से पूछ लीजी और वो भी मैं अंतर बताता हूँ, हर चीच की आवशकता अलग है, ज पर वो जरूरत बहुत गंभीर होती है, आपको एक टाइम भोजन नहीं मिलेगा, तो कोई फरक नहीं पढ़ेगा, एक दो दिन तक भोजन भी नहीं मिलेगा, तो भी आप बन नहीं जाएंगे, परन्तो अस्पताल की जब जरूरत पढ़े ही, अगर एक घंटे की भी देरी ह पर वो जरूरत आपके शरीर की आवश्यक्ता से उपर होती है, हो सकता कई जन्मों में एक बार जरूरत पढ़े, परन्तु अब मैं बताना चाहता हूँ, तेजस्वी जी के लिए भी हम सब ने बच्पन में एक वो इंग्लिशी का हवा सुरी ना, इफ वेल्थ इस लास्ट ना लास्ट, अनगी हिए लास्ट, ना लास्ट, जान की लिए बीची के लिए जाए तो वेल्थ इशकर की देब रिख हूँ है, तो वेल्थ, यह तो दल खेर ungefी है, यह उऽे गरीग का परिवार था ना, आज फ kedat बीच directing पढ़े हूं हल्थ जैतेर में हेल्थ का निदान होता है and character is lost everything is lost और मंदिर में चरित्र का निर्मान होता है इसलिए वो चीज उससे उपर है परंत उसको समझने के लिए भी उसी प्रकार की दरश्टी चाहिए अब मैं जितेंद्र वाट के बयान की बात करती हूँ वो पैदा तो इसी उग में हुए हैं लेकिन वो ये कह रहे हैं कि तब कोई चावल था राम जी भी मास खाते थे हम भी मास खाते हैं हम राम को मानते हैं सुदान शुची आप इस पर अपनी बात रखेगा कि इस तरीके के बयान क्यूं आते हैं उससे पहले मैं दर्शिकों के लिए भी और मेरे साथ जो यहां पर ओडियोंस में युवा बैटे हैं उनके लिए भी मैं वालमिकी की रामाइंड पढ़ रही थी और उसकी सुंदर कांज के अध्याए 36 की श्लोक 41 में लिखा है ना मास राघवो भुक ना चापो मधु सेवते वन्य सुविहतम नित्यम भक्तव चनाती पंचमम अब इसका अर्थ यह हुआ कि राम नामास का सेवन करते थे ना वह मधु का सेवन करते थे जो शास्त्रों में लिखा हुआ है उसी के आधार पर कंद वन्य फल फूल इसका आदिका वो सेवन करते यह शाष्ट्र वम्मत जो बालमी के रामयन में लिखा पताने हैं इन्होंने कौन से रामयन पर्डी या कौन सी तुल्सी दास्टिक कर दिस पानस पानष्ट की वहारे हुआ यहां बाकी सब्जेक्ट्स में तो बगैर पढ़े हुए कोई कमेंटरी नहीं कर पाता, यहां सब कमेंटरी करने लगते हैं, देखिए मैं आप से किसी दे कहूँ कोई मेडिकल के ओपर कमेंटरी करें तो कहें कि भाई, क्या आपने डिग्री ली है MBBS की, नहीं तो फिर कहें डाक्टरी कमेंटरी कर रहे हो, यहां से पुछना चाहता हूं उन सारे नेताओं से, आपने संस्कृत पढ़ी, किस गुरुकुल में पढ़ी, वैदिक संस्कृत किस गुरुकुल में दिख्षा लेके पढ़ी, और तब आप टिपढ़ी करिए कि इसके अनुसार ये सही है कि वो गलत है, अरे भाई, इंजिनिंग पता हवा में दो-चार बाते मैं काले मार्क्स के जमाने से सुन ली और उसके बाद आकर लोग बोलने लगते हैं, दुख की बात एक क्यों बोलने लगते हैं, चंद कटर पंथी वोटों के में से कुछ हिस्सा मिल जाए इसके लिए, मतलब एक समुदाए की भी बात नहीं कर और मैं तो उनके लिए कहना चाहूंगा, चत्रपती शिवा जी महराज, जिसको पूरे भारत के वो आदर्श पूरुश हैं, और महराष्ट में तो सब श्यादा माना आता हैं, उनके नेता शरत पवार जी जानता राजा नाटक का खूब मंचन करवाते थे, तो चत्रपती शिवा जी महराज की शिवा बावनी गरंथ है, जो उन्ही के जमाने में लिखा गया, उनके राज कभी भूशन ने, तो उन्होंने तो लिखा है कि मोड राखे मुगल मरोड पात्साह राखे, और राम नाम रखनी जी रसना सुघर में, यानि अपने जिवहा पर, रसना कहत जिन्दा पीर, राम नाम रखनी रसना सुघर में, और बैरिन की हद राखी तेगबल सिवराज, शत्रूओं को तलवार के दम पर अपनी हद में रखा, और देवराखे देवल सुधर्म राखे हो घर में, यानि देवल अर्थाद, देवस्थानों में देवताओं को सुशो आपित किया, मैं इमसे पूछना चाहता हूँ, भाई पवार साब आप जवाद दीजिए, तो आप तो छत्रपती शिवा जी के आराध्यका इतना बड़ा अपमान करने में लग दे, जिसको उन्होंने धारण करके ये किया, मगर अफसोस की क्या बात बताएं, आज भी वही स्थिती है, मोदी जी के राज में क्या हो रहा है, ये मुगलिया मानसिक्ता वाले मुड़े हुए हैं, जो पात्षा है गाजी जिन्दा पीर वाले कहते हैं, तो तुड़े हुए हैं, ठीक, और भारत विरोधी अपने हद में हैं, और देवस्थान में देवता सुशोभित ह रहे हैं, भव राम मंदिर देखिए, काशी विश्वनात का करेडोर देखिए, आप महाकाल का करेडोर देखिए, और यत्रतत्र सरवत्र देखिए, और अपने अपने घर में धर्म की का दीपक 22 जन्वरी को जलता दिखेगा, इसलिए मैं कह सकता हूँ, आज अरुन गगन पर महा प्रगतिका, अब ये मंगल गान उठा, करवट बदला, अंगडाईली, सोया हिंदुस्तान उठा। इसा क्यों है? उसका कारणी है, देखें, मैं आपको बात बता हूँ, दुनिया में बहुत सारी शक्तियां काम कर रही हैं, वो पोलिटिकल शक्तियां भी हैं, वो थियोलोजिकल शक्तियां भी हैं, वो आइडियोलोजिकल शक्तियां भी हैं, और इस्प्रिश्यल शक्तियां सिर्व हिंदूओं को अपनी शक्ती के बारे में confidence में कमी है बाकि सब को हमारे बारे में confidence में कभी नहीं है देखे मैं नहीं कह रहा हूं कि दूसरे धर्म वालों को अपने उनको पता है असली ताकत इसके पास है और इसकी ताकत सोई रहनी चाहिए हनुमान जी की तरह जैसे र राष्टी भी हैं वो हिंदू धर्म को नष्ट करने और कमजोर करने के लिए लगी रहती है इसलिए जो मैंने पहले भी एक आद बात कही है आप समने गजवाए हिंद शब्द सुना होगा गजवाई यॉरप और गजवाए रशिया क्यों नहीं गजवाए चाइना क्यों हम महारशी अर्विन ने कि जो इस्थान हमारे शरीर में आत्मा का है कितना अंगुष्ठ मात्रेण जो हमारे यहां अंगुठे के भर का इस्थान आत्मा का रहता है वो इस्थान पूरी भारत में पूरी विश्व में भारत का है तो उनको पता उर्जा का अध्यात में Union Civilization, Turkish Empire, Mesopotamian Empire, सब खतम. रशीदन खलीफत, अबासी खलीफत, उमयत खलीफत, खतम. एजिप्ट का इंपायर खतम. आज सिर्व हिस्टी में हम एक मात्र शास्ष्वत जीवित हैं. चुँके हम आत्मा हैं. इसलिए हम नश्ट नहीं होते और उनको पता है. इसी आत्मा पे कबजा करना है. इसी लिए चुँ? उसका मैं उत्तर देता हूँ अटेल जी की पंक्ति से. अटेल जी ने कहा था, दुनिया का इतिहास पूछता, रोम कहां, यूनान कहां है? दुनिया का इतिहास पूछता, रोम कहां, यूनान कहां है? घर-घर में शुभ अगनी जगाता, वो उन्नत इरान कहां है? दीप बुझे पश्चिमी जगत के छाया, जब बर-बर अंधियारा, तभी चीर कर तम की छाती चमका हिंदुस्तान हमारा. और इसलिए मैं आपके एक और बात बताओं, इसलिए भी मैं उनकी भी गलती नहीं मानता हूँ. देखिए, उन लोगों को एक mindset है, सीमेटिक थौट ये कहता है, देखिए, एक और बात बताओं, यहाँ पे थोड़ा अलग अटके, हिंदु धर्म और भारती ये परमपरा मे एक बहुत अंतर था, हमारे हैं कोई restriction नहीं था, इमानदारी की बात कहें, ग्रहस्तों का कर्तव होता था, जो धर्म गुरु होते थे, उनका मत्संपरदाय होता था, जैसे हमारे हैं कोई समस्या नहीं, आप देवी के भक्त हैं या शंकर जी के भक्त हैं, आप कृष्ण के भक्त हैं या राम के भक्त हैं या गणेश के भक्त हैं, कोई फरक नहीं पड़ता, आप जहां आपकी जिग्यासा शांत हो चले जाईए, इसलिए आप द्वैत को माने, विशिष्टा द्वैत को माने, द्वैता द्वैत को माने, कोई फरक नहीं पड़ता, इसलिए हमारे ज मिलता वहां चले जाएए इसलिए हिंदू मजार पे भी चला जाए तो कोई फरक नहीं पड़ता चर्च में भी वो चला जाता है तो कोई आपत यह नहीं करता पर सीमैटिक बहुत सारे पंत हैं आप पंत हो इसलिए आपको नजर आता है एक सिंगल नाइन सिंगल एजंडा सिंगल बोक सिंगल गॉड और सिंगल वे ओवर्शिप इसलिए अंतर है तो सीमैटिक थाट की वज़े से प्राब्लम है मैंने काना है इस सब सीमैटिक थाट के आज जो प्रध लेकिन जेडियू बड़ी क्लियर है आपको लेकर और आपकी पार्टी को लेकर जेडियू कहती है कि आपने तो राम को हाईजैक कर डिया है जेडियू ये कहती है कि मंदिर बीज़पी की कृपास से थोड़ी ना बना ये तो सुप्रीम कोट के आदेश इसे बनाए तो आप इ इतने हाई हैं कि उनको जैक कोई कैसे कर सकता है यह जो कहरा उसकी बुद्धी पर तरस आता है है मतलब देखे भगवान अनंत हैं और उसके बाद वो किस रूप में आते हैं समझने के लिए बड़े-बड़े लोग की बुद्धी फिर जाती है आप सबने वो वो बड़ा प्र अने ब्रह्माण्ड निकाया, निर्मित माया, रोम रोम प्रतिवेद कहें यानि वेद कहते हैं जिनके रोम रोम से कितने ही ब्रह्माण्ड और माया निर्मित हوتी है सो मम उर्बासी यह उपहासी यानि कौशलिया जी कहते हैं वो जिनके कि रॉम रॉम से अगनित ब्रमान डुत्पन होते हैं वो मेरे गर्भ में आकर स्थापित हो गए हैं यह उपहास यानि मजाक की बात लगती है किसके लिए सुनत थीर धरी मत न रहें यानि बड़े-बड़े बुद्धिमान हैं उनकी मत इस्थिर नहीं रह पाती वो कन्फ्यूजिया जाते हैं इसी लिए ये लोग कन्फ्यूजिया रहें और मैं यहां एक और बात कहूं हूँ पटा राम चरित मानस तो 500 साल पहले लिखी गई है ये मल्टी यूनिवर्स की थोरी कब आई है मजाक ओड़ाया जाता था कि मल्टीपिल व्रमहंड कैसे हो सकते हैं आज मिशियो काकू की पैरलल यूनिवर्स पढ़िये जाके जैपनीज ओरीजिन का अमेरिकन साइंटिस्ट है काल सेगन सबसे बड़ा कॉस्मोलोजिस्ट है उसकी किताब कॉस्मोस पढ़िये जाके और इसके अलावा वो ये कह रहे हैं कि अब और उसने फिर ऐसा नहीं है हम कहेंगे आप कहेंगे ठीक है यहां लिखा हुआ है मल्टीपिल यूनिवर्स वो आप उसको कनेक कर रहे हैं खाम खाम है काल सेगन का वीडियो जाके देखिए उसने लिखा हुआ है ओनली दी एंशेंट कैलकूलेशन ऑफ एंशेंट हिंदूस मैचेज विद अमॉडर्ण साइंट फिक कॉस्मोलोजिकल कैलकूलेशन आप लोगों में फिए अगर किसी के मन में प्रश्न है तो एक प्रश्न में ले सकते हूं आप कौन पूछन चाहरे आप नमस्कार सर मेरा नाम शिखा मिश्रा है हमारी जो युवा पीड़ी है और जो आने वाली पीड़िया है हमने श्री राम की और सनातन धर्म की एक अलगी परिभाशा बनाई हुई है आज कल वो जैश्री राम सुनके और मूवीज वगर देखके तो आप से मैं जानना चाहूंगे कि हमारे लिए कौन सा सही तरीका होगा जिससे हम प्रभू राम को जान पाएं जो प्रभू श्री राम है देखिए जो आपने बात कही वो सही बात है मूवीज में एक इमेज बनी हुई है कि टीका लगाए कंठी माला पहने और धोती कुरता पहने वेक्ति विलन ही होगा कि तैमान लीजेगा और इतना ही नहीं धर्माचारे तो धूर्थ होगा इतना ही नहीं प्रोफेसर मजाग का पार्ट होगा पढ़ने निखने वाला चात्र बेवकूफ होगा वो चतुर महालिंगम होगा और क्लास बंक करने वाला इंटेलिजेंट होगा पॉकेट मारने वाला विक्ती जो होगा वो तो उधार होगा क्योंकि वो चोरी करके बाट रहा होगा ठीक और जो बिजनेसमेन है या जो नौकरी कर रहा वो बेवकूफ टाइप का दिखा जाएगा वो जिन्दगी की दौड़ों पे शर्ता दिखा जाएगा अरे बहुत सारी चीज़े दिमाग में भरी गई है फिल्मों में ये बताइए ये फौजी के डिस्प्लिन का मजाख उड़ेगा हर हिंदी फिल्म में साउथ हिंडियन मजाख का पार्ट होगा हम लोगे जनम के आसपास के जमाने की फिल्म वो कौन सी थी पडोसन मास्टर पिल लई एक चतुर नार करके सिंगार वो भी मजाख के पार्ट होंगे और अभी दर कौन सी फिल्म थी इसमें खाजाना खोजने के लिए जाते है जिसमें वो कहता है कि गोवा तक पहुँचने के लिए कितना टाइम लगेगा उसने का जब तक नाम बताऊंगा त उसका ही मजाख भई यह क्या है उत्तर दक्षन में लडाना है हर फिल्म में सरदार मजाख का पार्ट होगा बहुत बड़ा शडियंत्र था यह एक लेफ्टिस्ट एजेंडा था और इसमें यह नहीं कह रहा हूं कि इस फिल्म वालों ने जानके किया है वो तो विचारे जोली बाबा पकड़ के ले जाएगा तो मतलब वो दाड़ी वाला बाबाई जोली होगा और मैं किसी के प्रतियां माना नहीं करना चाहता मगर एक बात बताईए कभी किसी मौलवी को निगेटिव रोल में दिखाए गया तो बताईए इवन आतंकवाद वाली फिल्मों में भी उसको करेक्टर रोल में दिखाय जाएगा यह सोचने की बात है एक ही फिल्म में अमिताब बच्चन जी की फिल्म है 1970 के दशक की जिसमें जब उनकी भावी आती है और या माँ अगर उनको प्रसाद देए मैं नहीं लेता ऐसा प्रसाद मैं नहीं मानता ऐसे भगबान को जो गरीब का पेट नहीं बढ़ सकता उसी फिल्म में 786 का बिल्ला उनकी यान बचाता और उसको यूँ हाथ से लगा लगते हैं सोच ये कैसे दिमागों में चीज़े भरी गई है इसलिए मैं युवा पीडी से कहूंगा इस जगत प्रपंच से बाहर निकलिए और ओरिजि इसे समय की चाल बदली, देखिया मापको एक बात यह बताएं, आप सबने शनी की सालेशाती वर्ड सुना होगा, यह सालेशाती का मतलब क्या होता है? शनी एक राशी पे 20 साल रहता है, और वो इतना शक्तिशाली होता है कि एक राशी आगे और एक राशी पीछे तक इंप तो शनी का rotation cycle 30 years है भगवान राम के भी तो साड़े साथी लगी थी कहा है तो तो धाई साल मत्तब तीस साल का rotation cycle शनी का है यह तो हमें कि सूर्य प्रथवी के चार और घूमता है यह गलत पृथवी सूर के चार और घूमती है तो उसको कह दिया गया कि Tumhari ब्री चर्च का लगा उसका नाम हटवाया वरना जिस यमाने में इस पेस में सेटलाइट पहूंच गया आदमीonce अsm 않तर में เชंधर VAN Quem को कोई नहीं कहता उनसे कि आपके धर्म में कोई आपत्ति जनक बात लिखी हुई ये इसे हटाने की आवशक्ता है मगर जहां सबसे साइंटिफिक बाते लिखी है वहाँ पे लोग कहते हैं कि इसमें हटाने की आवशक्ता उसको अटाने इस शडियंत्र को समझना चाहिए इस शडियंत्र को आप भली बाती समझें तो आपको समझ में आएगा कि जो सब्विता सर्वाधिक उदार है उसी सब्विता के साथ सबसे अधिक छल किया जाता है जिसे हम कहना चाहेंगे आजादी का मृत काल है तुम कहते हैं हो गए हैं सबसाकार कैसे मान ले हम तल गया सरसे विथा का भार कैसे मान ले हम राश्ट को हैं लोग भूले स्वार्त है यज्ग मंत्र सारा वर्ग जाति विभेद की अब बह रही है कलुश द्हारा इस अमा के तिम opinion को यानि अमा अन्दकार तिमिर मतलब अंदकार, रात्र की अंदकार को, अब अरुनी मा क्या माने ले हम, टल गया सरसे, विथा का भार कैसे माने ले हम, और आगे की लाइंग सुनिये, वो महत्पूर्ण है, वेशवानी तत्व दर्शन, दूसरों से यह सभी ले, विकृति को हम ग्रण करते, निजप प्रकिति को आज भूले, इस विदेशी नकल को, अब अस्मिता क्या माने ले हम, हो गए हैं सबसाकार कैसे माने हम, इसलिए मोदी जी ने क्या कहा है, अमरत काल के जो पांच प्रण हैं, उनमें पहला है, भारत को विक्सित राष्ट बनाना है, दूसरा है, गुलामी की मानस सिक्ता के हर प्रभाव से अपने को मुक्त कर रहा है, और तीसरा है, अपनी विरासत पे गर्व करना है, इसलिए गुलामी की इस मानसिक्ता से बाहर निकलिए, तो नया भारत दिखेगा, जिसके लिए हम कह सकते हैं, कि सुपन देखा था कभी, वो आज हर धड़कन में है, और एक नया भारत बनाने का इरादा मन में है, सुधानश्य जी, मैं एक बार फिर से रामायन पे राम पर आपको लेकर आ रही हूँ, नौमी तिथी मधुमा सुपनीता, सुकल पक्ष अभीजित हरी प्रीता, ऐसा मूरत था, ऐसा समय था, रगुकुल में उनका जन्म हुआ राजपाट उन्हें विरासत में मिला, सब कुछ इसे कहें कि सुमंगल था, इसके बावजूद अलग अलग पत पर राम जी को दुख भी झेलने पड़े, कश्ट भी झेलने पड़े, परिक्षा भी देनी पड़े, वो वनवासी भी हुए, आज के युग में अगर किसी को स यदि भगवान राम का जन्म केवल रावन के वद के लिए हुआ था, तो बहुत सहज था है, अध्या के राजा के रूप में उत्पन हुए था, अध्या के सेना लेके जाते हैं, मार देते हैं, पर रहन तो इससे धर्म के स्थापना नहीं होती थी, प्रभू ने जो पूरी इस धर्म के रिक शक्तियां है, आप जेल से बाहर आ सकते हैं, तो क्यों अपना सेक्रिफाइस कर रहे हैं, उन्होंने का मेरे अंदर शक्तियां मैं बाहर आ जाऊंगा, तो लोग सोचेंगे कि गुरू के पास तो शक्ति थी, गुरू जी बाहर आ गया, हमारे पास थोड़ी इसके महान नहीं हुए, चंगेस खादा ग्रेट, अलेक्जेंडर दा ग्रेट, बड़ा बड़ा को मरवा दिया लाखों लोगों को, कहें उसके बाद ग्रेट, हमारे यहां उतना बड़ा आदर्श दे कर, और आप देखिए, उसके बाद क्या हुआ, निशाद राज का सबके अंदर कॉंफिडेंस पैदा करना, तब जाके धर्म की स्थापना होती है, इसलिए आज देखिए, आज भी संयोग देखिए, कि भाई, जब हमने स्री राम जन्मुमी का शिलानियास हुआ, 9 नवंबन 1989 को, तो आपको पता है कि जो शास्त्री विधान है शिलानियास क उस ग्रंद का नाम है समरंगर सूत्रधार, उसके अनुसार चार इंटे रखी जाती है, नंदा भद्रा जयापूर्णाव से पहले पांच मीट किसे रखवाई गई, कामेशवर चौपाल से, जो कि आज जो लोग राजनीती करते हैं, उसके हिसाब से तथा कतित निशली जा है, दुरबदी मुर्बू जी, जो अनसूचित जनजाद से पहली प्राष्टपती हैं, और हमारे प्रधान मंतरी कौन है, श्री नरेदर मोदी जी, जो पिछड़े वर्ग से हैं, और फिर इतना ही नहीं हुआ है, चार करोड लोगों को गरीबों को आवास भी मिला है, जिस है, नई संसत भवन भी बनी है, भारत पांचवीं बड़ी अर्थफिवस्था बना है, चोथा बड़ा स्टॉक एक्चेंज बना है, तीसरा बड़ा ऑटो मोबाईल मैनफेक्चर बना है, अगर अभी आपने डाटा पढ़ाओ दो जो पिछले हफ्टे का डाटा आया है, इस हैं, जो राम के काल में हुआ था, वो मोधी जी के इस शासन काल में, राम मंदिर के निर्मार के काल में हो रहा है, इसलिए राम को समझना इतना सहज नहीं है, जो तुलसी हैं तो संपूर्ण राष्ट समाज सभी को साथ में लेके उठते हैं और अब तो देखिया ऐसा उड़ गए कि जो कहते थे कि परिंदा पर नहीं मार पाएगा वो कहते हैं मेरे पास इनिमिटेशन कब आएगा इसलिए तुलसी दाव जी की ही बात के साथ आज शेक मैं इस कारिक्रम का सुमापन करते हूं सुधान्शु जी तुलसी भरोसे राम के निर्भय होकर सोए निर्भय होकर सोए अन होनी होनी नहीं होनी हो सोए तो ये होनी लिखी थी राम जी का भव्य मंदिर बनना था देखिए हमारे कहा गया हुई है वही जो राम रहची राखा को करितर के बढ़ावे शाखा यानि जो उता है वही होता है और वैसे वांदा लाइटर नोट में ये भी कह दूँ जब से शाखाएं ज्यादा लगने लगी तब से आप देखिए कि राम का प्रभाव भी बढ़त कुछ कुछ आप ऐसे समय लीजिए आप में से शाखाएं बहुतों ने अगर राम चरीत मानस पढ़ी होते हैं जब भगवान राम आयोध्या में आये थे तो भगवान शंकर और पारवती उनकी इस्तुती में एक गीत कहते हैं जहाना है आप में से किसी को जैराम रमा रमा शमनम भवताप पयाकुल पाही जनम ये सुना तो जरूर होगा मगर इसका प्रसंग नहीं पता होगा और आज देखे संयोग जब राम लला अपने मंदिर में आके प्राण प्रतिष्ठा कर रहे हैं तो भारत चंद्रमा की अच्छूते कोने को छूने वाला भी दुनिया का पहला देश बन गया सदन पोल पे और उसका नाम भी मोदी जी ने पॉइंट शिव शक्ति रख दिया है तो मानो मैं इसको साहितिक धंग से कह रहा हूं मानो चंद्रमौली भगवान शंकर शिव और पारवती वो शिव शक्ति पॉइंट चंद्रमा से भी आशिरवाद दे हो कि जैराम रमा रमणम शमनम भवताप भयाकुल पाहिजनम सुदान्शु जी बहुत बहुत धन्यवाद सुमय देने के लिए वर अन्दवे एक बात और कह दूं साहरा हम अपने बच्पन में एक लाइन सुनते थे और आज लगता है कि उससे मुक्त मिली वो ये थी कि कही सुनते हो राम तेडी पीडियों का नाम कायरों की सूची में जोड़ देना चाहिए और तेरे भी जो दर्शन पे मंदिर पे प्रती बंद लगा हो तो हिंदू कहलाना हमें छोड़ देना चाहिए परन्तु आज जब ये भव मंदिर में आके वो विराज रहे तो हमें लगत पग पर बनी पुनीता है यदि राम नहीं है शासों में तो प्राणों का घट रीता है यानि खाली है इसलिए नरनाहर शिरिपूर शोत्तम का हम मंदिर भव बनाएंगे सौगंध राम की खाते हैं मंदिर वहीं बनाएंगे आज सौगंध पूरी हो रही है बहुत बहुत धनेबार सुधानशू त्रिवेदी ची इंडिया चीवी को समय देने के लिए